नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं मैं आपका आपके अपने ही परिवार परीक्षा अड्डा में। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं काम समय पर आधारित वो प्रश्न जो आपके पेपरों में बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। दोस्तों देर न करते हुए वीडियो को प्रारंभ करते हैं। चलिए दोस्तों, तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन आपके सामने है। आप ध्यान से देखेंगे क्वेश्चन। ए अकेला किसी काम को करने में ए और बी से 27 घंटे ज़्यादा लेता है और बी अकेला उसी काम को करने में ए और बी से 3 घंटे ज़्यादा लेता है, तो ए अकेला उसी काम को कितने घंटों में करेगा? दोस्तों बहुत ध्यान से देखना है आपको इस सवाल को। देखिए, ए प्लस बी अगर x घंटे में काम करते हैं, ए प्लस बी अगर x घंटे में काम करते हैं, ठीक है, आप देख रहे हैं, तो A x plus twenty seven, ध्यान दीजिएगा A x plus twenty seven क्यों? क्योंकि ए और बी से 27 घंटे ज़्यादा समय लेता है कौन? तो आप कहेंगे कि ए प्लस बी से 27 घंटे समय ज़्यादा लेता है ए, ठीक, और बी तीन घंटे ज़्यादा लेता है किससे? ए प्लस बी से, और ए प्लस बी को हमने एक्स मान रखा है, तो ये हो गया आपका एक्स प्लस सत्ताईस और ये हो गया आपका एक्स प्लस थ्री। इतनी बातें आपकी समझ में आ गई होंगी दोस्तों। अब कह रहा है कि ए अकेला उसी काम को कितने घंटों में करेगा। ध्यान से दोस्तों, इसको आपको कुछ विशेष नहीं करना है, जितने भी घंटे ज़्यादा हैं सत्ताईस गुणे तीन करके इसको आपको अंडर रूट लगाना है और इसी को निकाल लेना है, ठीक है। तो आपका यहाँ पे आ जाएगा नौ, यहाँ पे क्या आ गया आपका नौ, ध्यान से सुनिए क्या आ गया आपका नौ, ठीक है। और जो ये नौ आया ये आई है x की वैल्यू, किसकी वैल्यू आई है x की, यानी कि a plus B नौ घंटे में काम को समाप्त करेंगे, तो a नौ, x की वैल्यू नौ प्लस सत्ताईस बराबर थर्टी सिक्स, यानी कि छत्तीस घंटे में काम को समाप्त करेगा। बात समझ में आ गई होगी दोस्तों आपके। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए दोस्तों देखेंगे आप बहुत ध्यान से, ए और बी किसी काम को करने में क्रमशः ए प्लस बी से बारह घंटे और तीन दिन बारह और तीन दिन ज़्यादा लेते हैं, तो बताइए ए अकेला उसी काम को कितने दिनों में कितने घंटों में करेगा। दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा थोड़ा सा आप ध्यान देंगे, बारह और तीन दिनों में, और पूछ किस में रहे हैं घंटों में, ठीक है ना। आपको ये थोड़ी सी बात ध्यान रखनी पड़ेगी, ठीक है। ध्यान से देखेंगे, बारह गुणे तीन, तो बारह तिया कितना हो जाएगा आपका छत्तीस, ठीक है। और इसी छत्तीस का आपको अंडर रूट निकालना है, आपका आ जाएगा सिक्स। ये आई है आपकी ए प्लस बी की वैल्यू, किसकी वैल्यू आई है दोस्तों ये ए प्लस बी की वैल्यू ये आई है आपकी, ठीक है ना। कितनी, छत्तीस का अंडर रूट हो जाएगा छः, तो ए प्लस बी मिल के छः दिनों में काम को समाप्त कर देंगे, ठीक है। अब हम बात करते हैं ए की। ए देखिए 12 दिन ज़्यादा लेता है तो 12 प्लस छः अट्ठारह, मतलब ए काम को 18 दिनों में समाप्त करेगा। ए काम को 18 दिनों में करेगा, लेकिन हमें कैलकुलेट करना है घंटे में समय। तो आप क्या करेंगे, 18 गुणे एक दिन में 24 घंटे होते हैं, यहाँ से आप आंसर निकालेंगे। 18 दुना छत्तीस या चौवन चौके बहत्तर, दो हासिल लगा सात, अट्ठारह दुना छत्तीस और सात आपका आ जाएगा तिरालीस, चार सौ बत्तीस घंटों में काम को पूरा करेगा ए। इतनी बात समझ में आ गई दोस्तों आपके। चलिए हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ध्यान से दोस्तों देखिए, अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे आ चुका है। ए किसी काम को करने में बी से पाँच दिन ज़्यादा लेता है जबकि सी से नौ दिन ज़्यादा लेता है। दोस्तों क्वेश्चन देखिए बिल्कुल सेम उसी पैटर्न पे चल रहा है कि ए किसी काम को करने में बी से पाँच दिन ज़्यादा जबकि सी से नौ दिन ज़्यादा लेता है। ठीक, अब ध्यान से अगली लाइन पढ़नी है आपको। ए प्लस बी उस काम को उतने ही समय में करते हैं जितने समय में सी ख़त्म करता है। ठीक, इतनी बात आप समझ चुके होंगे दोस्तों। अब ध्यान देंगे आप, सी उस काम को अकेला ख़त्म करता है। ठीक, तो अकेले तो ए अकेला उस काम को कितनी देर में करेगा। दोस्तों बहुत ध्यान से देखना है आपको इस क्वेश्चन को। देखिए दोस्तों, देखिए ध्यान से, ए बी और सी। ठीक, सी अगर एक्स दिनों में काम को ख़त्म करता है तो ए कितने दिनों में काम को ख़त्म करेगा। अगर आप स्टेटमेंट पढ़ रहे हैं तो देखिए सी से नौ दिन ज़्यादा लेता है, एक्स प्लस नौ दिनों में, ठीक है ना, और बी से पाँच दिन ज़्यादा लेता है, बी से पाँच दिन ज़्यादा लेता है। ठीक, तो आप बहुत ध्यान से देखिए दोस्तों, इसी लाइन को समझने की ज़रूरत है। ठीक, अगर हम सी को एक्स मानते हैं तो A automatically x plus nine हो जा रहा है, तो बी आप दिमाग लगा पा रहे हैं कि बी कितना होगा, पाँच दिन ज़्यादा बी से, तो पाँच को घटा दीजिए आप, नौ में से पाँच घटाएंगे क्या शेष रहेगा, चार। मतलब ये है कि सी से बी एक्स प्लस चार दिनों का ज़्यादा समय लेगा काम को ख़त्म करने में। दोस्तों इस बात को आप समझ पा रहे हैं, ठीक है ना। फिर से समझिए, सी अगर एक्स दिनों में काम करेगा, ए अगर एक्स प्लस नौ दिनों में करेगा, और ऐसा क्यों कह रहा हूं मैं, क्योंकि क्वेश्चन में कह रहा है कि सी से नौ दिन ज़्यादा लेता है और बी से पाँच दिन ज़्यादा लेता है, तो मतलब सी से चार दिन ज़्यादा लेगा समय कौन, बी। ठीक है, ये बात आप समझ चुके होंगे दोस्तों। अब बहुत ध्यान से देखना है आपको, ये जो x है, ये जो x आपने माना है, इस स्टेटमेंट को पढ़िए आप, <clears throat> A प्लस बी उस काम को उतने ही समय में करते हैं जितने समय में C, मतलब अगर C X दिन में करता है तो A प्लस बी भी X दिनों में काम को करेंगे। और मैं आपको यही तो बताते आ रहा हूँ कि x की वैल्यू आपको कैसे निकालनी है। तो x is equal to ये जो ज़्यादा समय लग रहा है नौ और चार, इसी का आप गुणा कराइए, नौ चौके छत्तीस, अंडर रूट लगाएंगे क्या आएगा छः, तो x का मान कितना आ गया आपके पास छः। ठीक है, A अकेला उस काम को कितने समय में करेगा, A x plus nine, तो नौ प्लस छः पंद्रह दिनों में A काम समाप्त करेगा। समझ चुके होंगे दोस्तों आप। चलिए हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपके सामने लिखा हुआ है, किसी टब में तीन पाइप लगाए गए हैं, पहले दो पाइप एक साथ काम करके टब को उतनी देर में भरते हैं जितनी देर में तीसरा पाइप। दूसरा पाइप अकेले टब को पहले वाले से पाँच, देखिए दोस्तों इस स्टेटमेंट को बहुत ध्यान से पढ़ना है आपको, ठीक है, पाँच घंटे जल्दी भर देता है और तीसरे वाले से चार घंटे बाद भरता है। फिर से सुनिए, दूसरा पाइप अकेला टब को पहले वाले से पाँच घंटे जल्दी तथा तीसरे वाले से चार घंटे बाद भरता है। ज्ञात करो कि दूसरा और तीसरा साथ मिलकर कितनी देर में टब को भरेंगे। ठीक है दोस्तों, बहुत ध्यान से आप चीज़ों को समझिए। देखिए हम यहाँ पे तीन पाइप मान लेते हैं, ए बी और सी, या आप मान सकते हैं पी क्यू आर, या आप फर्स्ट सेकंड थर्ड करके भी मान सकते हैं, जो आपकी इच्छा करे। ठीक है, अब देखिए अगर हम लोग सी को मान लें एक्स, सी को हम लोग एक्स मान लें, तो बी देखिए अकेले दूसरा पाइप कह रहा है, दूसरा पाइप यानी कि बी की बात कर रहा है, तीसरे वाले से चार घंटे बाद भरता है, मतलब बी कितना हो जाएगा, खुद से आप वो लगाइए x प्लस फोर, ठीक है ना, खुद से आप सोचिए चार घंटे ज़्यादा, सी को x माना है हमने तो b क्या हो जाएगा x प्लस फोर। अब आप इंपॉर्टेंट चीज़ ध्यान देंगे, परंतु, परंतु क्या है कि पहले वाले से पाँच घंटे कम, पहले वाले से पाँच घंटे कम, मतलब जाहिर सी बात है कि B से पाँच घंटे ज़्यादा समय कौन ले रहा होगा, x, सॉरी A, ठीक है, तो A x प्लस नौ हो जाएगा। आप ध्यान दे रहे होंगे x प्लस चार में अगर आप पाँच घंटे ज़्यादा जोड़ते हैं तो क्या हो जाएगा x प्लस नौ। उम्मीद करता हूं दोस्तों यहाँ तक चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। अब आप चीज़ों को आगे बढ़ाइए और क्वेश्चन में ये भी कह रहा है कि a प्लस बी और c इन दोनों का क्या है, काम बराबर समय में समाप्त करते हैं। सी एक्स तो a प्लस बी भी एक्स। अब बात वही हो गई कि अगर ए एक्स प्लस नौ ज़्यादा नौ घंटे ज़्यादा और बी चार घंटे ज़्यादा तो नौ गुणे चार अंडर रूट ठीक, लगाइए, आपका यहाँ हो जाएगा थर्टी सिक्स अंडर रूट और आपका हो जाएगा छः। ये आ गया आपका x की वैल्यू। X की वैल्यू छः, यही पूछ रहा था आपसे आंसर फिलहाल। अगर आप इसको थोड़ा और आगे बढ़ाना चाहें तो बढ़ा सकते हैं। A अकेला x प्लस नौ तो नौ छः पंद्रह, ठीक। B x प्लस चार, देखिए छः प्लस चार दस, और C छः घंटे में काम को समाप्त करेगा। बात समझ में आ गई दोस्तों। अब देखिए दोस्तों, अगर कहता कि यह तीनों मिलकर कितने समय में काम को समाप्त करते तो भी आप बड़े आसानी से निकाल सकते थे, ठीक है। आप इन तीनों का एलसीएम ले लेते, ठीक है, आप इन तीनों का क्या करते, एलसीएम ले लेते और तीनों के काम को आप निकाल लेते कि भाई ये कितने समय में समाप्त करेंगे, है ना। तो यहाँ से देखिए आपका दो, तीन और पाँच इस तरह से बनता, ठीक है, और आप तीस बटे इन तीनों को जोड़ते एक दिन के काम को आता दस, दस दिया तीस, A plus B plus C मिलके तीन दिनों में काम समाप्त करते। अगर आपसे पूछता कि बी प्लस सी काम को कितने समय में समाप्त करेंगे तो भी आप कैलकुलेट कर लेते, ठीक। टोटल काम तीस बटे बी प्लस सी पाँच तीन आठ, तीस बटे आठ, ये आपका हो जाता, ठीक है ना। इस तरह से आप क्वेश्चन को कर सकते हैं। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं आगे। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है, तीन आदमी और चार औरतें किसी काम को सोलह दिनों में करते हैं, जबकि चार आदमी और तीन औरतें उसी काम को बारह दिनों में करते हैं। ज्ञात कीजिए कि सात आदमी और सात औरतें उसी काम को कितने दिनों में करेंगी। दोस्तों इस तरह के क्वेश्चन मुझे लगता है कि आप आसानी से कैलकुलेट कर सकते हैं, फिर भी मैं एक बार आपको बता देता हूँ। देखिए दोस्तों ध्यान से देखिए, तीन आदमी और चार औरतें मिलकर काम को कितने दिनों में समाप्त कर रहे थे, सोलह दिनों में, ठीक है ना। तो तीन आदमी प्लस चार औरतें, हमने आदमी और औरतों को M और W से डिनोट कर रखा है, इंटू सिक्सटीन, ठीक। और इनका काम उसी काम को करते हैं दूसरे चार आदमी प्लस तीन आदमी, तीन औरतें मिलके कितने दिनों में, बारह दिनों में। तो दोनों वर्क तो इक्वल है ना, ठीक है, बात समझ में आई। तो हमने इसको इक्वल कर दिया, ठीक है। अब आप अंदर मल्टीप्लाई करेंगे और यहाँ से सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट, सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर, ठीक। और यहाँ भी देखिए बारह चौके अड़तालीस, बारह तीन छत्तीस, अड़तालीस आदमी से अड़तालीस आदमी तुरंत ही कैंसिल आउट हो गए, ठीक है। आपका बचेगा क्या, ध्यान दीजिए, आप पक्षांतर करेंगे, चौंसठ में से घटाएंगे छत्तीस, आएगा आपका अट्ठाईस। अट्ठाईस औरतें शून्य, ठीक, अट्ठाईस औरतें शून्य, शून्य आ गया, ये समय जो आ गया शून्य। यहाँ से आप W की वैल्यू निकालेंगे, W की वैल्यू आएगी जीरो। इतनी बातें क्लियर हैं दोस्तों। W की वैल्यू क्या आ जाएगी आपकी जीरो, यानी कि औरतें जीरो। अब हमसे कह रहा था कि चलिए ठीक है भाई, औरतें शून्य हैं, बिल्कुल ठीक, आप सही कह रहे हैं। हम्म, अब हम यहाँ से निकाल लेते हैं कुल काम। आप यहाँ से निकाल लीजिए कुल काम, टोटल काम आप निकाल लेंगे। तो देखिए तीन आदमी प्लस औरतें, W की वैल्यू तो जीरो आ गई है, तो आप यहाँ पे जीरो पुट कर सकते हैं। चार औरतें थीं तो आप चार गुणे जीरो बराबर जीरो हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी आप छत्तीस औरतें थीं, ठीक है, मतलब छत्तीस नहीं तीन औरतें थीं, तो बात यहाँ छत्तीस हुआ था। औरतों की वैल्यू जब जीरो है, W is equal to zero है, तो यहाँ पर भी जीरो हो जाएगा। अब आप यहाँ से अगर ध्यान दें तो बारह चौके अड़तालीस और सोलह तिया अड़तालीस, कुल काम कितना है, अड़तालीस यूनिट है। इसी काम को तो करने के लिए कह रहा है, ठीक है। कौन करे, सात मैन और सात औरतें मिलके, लेकिन सात औरतें तो ओमेगा डब्लू की वैल्यू तो जीरो आ रही है, तो यहाँ पे क्या हो गया, जीरो हो गया, ठीक। और सात मैन की बात अगर की जाए तो सात आदमी बने हुए हैं, ठीक है। अब 48 काम को करना है, 48 यूनिट काम को करना है, कितने लोगों को, सात आदमियों को, तो 48 बटे सात, ये हो गया आपका आंसर, ठीक है। इसी सवाल को आप दूसरे पैटर्न से भी कर सकते थे। आइए देखते हैं उस तरह को कि आप इसी सवाल को दूसरे तरह से कैसे बना सकते थे। देखिए दोस्तों, ध्यान से देखेंगे अब आप कि इसी सवाल को आप दूसरे तरह से कैसे बना सकते थे। कह रहे हैं ज्ञात करो कि सात आदमी और सात औरतें उसी काम को कितने दिनों में करेंगे। बहुत ध्यान से देखिए दोस्तों, काम वही है, ठीक है ना। अब हम देखिए यहाँ पे तीन मैन प्लस चार women into sixteen is equal to, अब की बार सात आदमी और सात औरतों की बात करते हैं, कॉमन ले लेते हैं यहाँ से मैन प्लस, ठीक, और दिनों की संख्या हमें निकालती है, हम दिनों की संख्या को एक्स डिनोट कर दे रहे हैं, ध्यान में रखिएगा दोस्तों, ठीक है ना। चलिए देखिए, अब देखिए ये जो W की वैल्यू हम निकाल चुके हैं तो ये तो आपका जीरो हो जाएगा पूरी तरह से, और यहाँ से आप मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटीन थ्री जा हो जाएगा फोर्टी एट, सिक्स सिक्सटीन थ्री जा क्या हो जाएगा आपका फोर्टी एट। इतनी बात क्लियर हो रही है, बोलिए सिक्सटीन थ्री जा क्या हो जाएगा फोर्टी एट। इतनी बात क्लियर हो गई होगी, उम्मीद करता हूँ। अगर इतनी बात क्लियर हो रही है तब आप ध्यान दीजिए, सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट मैन, ठीक, is equal to, चलिए हम थोड़ा सा इसको सही कर लेते हैं, 48 मैन is equal to, अब देखिए seven man plus seven women थे आपके, तो वोमेन की वैल्यू तो जीरो आ गई, सेवन मैन ठीक प्लस इंटू सॉरी इंटू हमने एक्स से डिनोट कर रखा था दिनों की संख्या को, तो एक्स, देखिए एम से एम कैंसिल आउट हो जाएगा और यहाँ पे दिनों की संख्या x is equal to forty eight upon seven calculate होके आ जाएगी। ये हो गया आपका आंसर। इतनी बातें क्लियर हो गई दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि ये सवाल भी आपकी समझ में आ गया होगा पूरी तरह से। मैंने आपको दो तरीके बता दिए इस सवाल के, ठीक है दोस्तों। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। ध्यान से देखेंगे दोस्तों आप, अगला सवाल है आपका, ए बी और सी किसी काम को क्रमशः 10, 12 और 15 दिनों में करते हैं। अगर वे आखिरी तक साथ मिलकर काम करते रहें तो 750 रुपये की कुल मजदूरी में से सबका हिस्सा ज्ञात करिए। दोस्तों अब आप मजदूरी वाले क्वेश्चन जो वर्क और समय, टाइम एंड वर्क से पूछे जाते हैं उनकी तरफ बढ़ चुके हैं। चलिए जानते हैं इस तरह के सवालों को कैसे आप कैलकुलेट कर सकते हैं, ध्यान से देखेंगे दोस्तों। देखिए दोस्तों, पहले तो एक बात आप जानते रहिए कि जो मजदूरी होता है, मजदूरी हमेशा काम के अनुपात में विभाजित होती है। ये आप नोट बना के कहीं लिख लीजिए, जो नए विद्यार्थी हैं उनके लिए इम्पोर्टेंट बात। अगर सारे मिलकर खत्म होने तक काम करते रहें तो उनके काम का अनुपात और क्षमता का अनुपात समान ही होता है। ये इंपॉर्टेंट बात है, इसको आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अब सुनिए, ए 10 दिनों में, बी 12 दिनों में, सी 15 दिनों में काम को करता है, ठीक। तीनों मिलकर काम करे और अंत तक काम किए, ठीक। कुल काम निकाल लेते हैं, इनका एलसीएम 10 12 15 का या फिर मल्टीपल, एलसीएम ले लीजिए या मल्टीपल ले लीजिए, दोनों से काम चल जाएगा। तो हमने एलसीएम ले लिया पंद्रह चौके साठ, ठीक, दस छंका साठ, यहाँ पे छः काम एक दिन में ए के द्वारा, छः काम बी के द्वारा बारह पंजे साठ, एक दिन में पाँच काम किया जा रहा है, और सी के द्वारा एक दिन में पंद्रह चौके साठ यानी कि चार काम किया जा रहा है, ठीक। अब तीनों मिलकर अगर एक दिन काम करते हैं तो छः पाँच ग्यारह चार पंद्रह काम को समाप्त करेंगे, ठीक है ना। चलिए अब पंद्रह काम, पंद्रह काम एक दिन में समाप्त करते हैं तो साठ काम पंद्रह चौके साठ चार दिनों में करेंगे, जाहिर सी बात है, ठीक है। अब ये चार दिनों में काम की समाप्ति कर दे रहे हैं, ये बात समझ में आ गई दोस्तों। अब आप ध्यान देंगे, देखिए दोस्तों, अगर यह सब मिल के काम को चार दिनों में समाप्त कर रहे हैं, अब आप ध्यान देंगे तो कौन-कौन कितना कितना काम कर रहा है, बहुत ध्यान से आपको समझना है, ठीक है। देखिए ध्यान से, ये महोदय छः काम करते हैं एक दिन में, तो चार दिन में कितना काम करेंगे? गुणा करवाने की ज़रूरत नहीं है, गुणा करवा के भी करेंगे तब भी आएगा। ठीक, बी महोदय एक दिन में करते हैं पाँच काम को, तो चार दिनों में कितना करेंगे? और सी भी इसी तरह से तीनों का हमने अनुपात बनाया और तीनों समान समान समय तक कार्य कर रहे हैं, तो चार दिन, चार दिन और चार दिन आपस में एक दूसरे से कट जाएंगे। आपका जो अनुपात बन के आएगा वो छः अनुपात पाँच अनुपात ग्यारह बन के आएगा। ठीक, अब इनको कुल काम के लिए कितने पैसे मिलते हैं? तो आप कहेंगे साढ़े सात सौ रुपये, साढ़े सात सौ रुपये मिलते हैं इनको। ठीक है, अब अगर इनको साढ़े सात सौ मिलते हैं पंद्रह यूनिट के लिए, तो एक यूनिट के लिए कितना पैसा मिलेगा? तो आप कहेंगे सर सात सौ पचास साढ़े सात सौ में पंद्रह से भाग कर दीजिए तो पचास रुपया मिलेगा एक यूनिट के लिए। ठीक, तो छः यूनिट के लिए इनको तीन सौ, पाँच यूनिट के लिए ढाई सौ और चार यूनिट के लिए इनको दो सौ रुपये मिलेंगे। ये आ गए ए, बी और सी के काम। ये हो गया आपका काम का पैसा, कितना कितना पैसा मिलेगा इनको। ठीक है ना, ये हो गया आपका आंसर। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आया होगा। दोस्तों हम अपनी आज की क्लास दोस्तों यहीं पर रोकेंगे। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको आज के सारे क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलिए कि आपको वीडियो कैसी लगे। दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए जल्दी से। ठीक है दोस्तों।